नमस्कार मित्रों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूँ। एक मामला जो माननीय उच्चतम न्यायालय में चल रहा है कि primary में b.ed एलिजिबल रहेंगे कि नहीं रहेंगे, हाँ, b.ed प्राथमिक से बाहर होगा कि नहीं होगा। तो देखिए, दरअसल बात ये आपको यह बता दें, प्राथमिक में b.ed, असली बात आपको बता दें, primary से जो b.ed सोच रहे हैं b.ed आउट हो जाएगा primary से। सूर्य पूरब से उगता है और पश्चिम में जाकर अस्त होता है। सूर्य पूरब से उगता है और पश्चिम में जाकर अस्त होता है, यह संसार का सबसे बड़ा सत्य है। और यह इतना ही बड़ा सत्य है, इतना ही बड़ा सत्य यह भी है कि b.ed primary में रहेगा और उसी दमखम के साथ primary में रहेगा, डंके की चोट पे रहेगा, सुई की नोक पे रहे, रहेगा। यह बात आप जान लें। हाँ, उनहत्तर हज़ार टीचर भर्ती हुई थी और एक लाख छियालीस हज़ार अभ्यर्थियों ने पास किया था उनहत्तर हज़ार टीचर भर्ती। एन केन प्रकारेण बहुत सारी विसंगतियां भी हुई, उन विसंगतियों को स्वीकार भी किया गया। हाँ, लेकिन कुछ भी हो, उनहत्तर हज़ार टीचर भर्ती थी, एक लाख छियालीस हज़ार लोग लोगों पास किए थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें, बस एक जानकारी आप लोग को दूंगा, एक लाख छियालीस हज़ार जो लोग पास हुए थे उसमें सत्तानवे हज़ार, ninety seven thousand only one B.Ed थे। b.ed कैंडिडेट संतानवे हज़ार पास किए थे उनहत्तर हज़ार टीचर भर्ती में। एक लाख छियालीस हज़ार में b.ed अभ्यर्थी जो थे सत्तानवे हज़ार पास किए थे और btc के लोग जो थे वह सिर्फ और सिर्फ छत्तीस हज़ार पास किए थे। मतलब अगर सिर्फ और सिर्फ btc को अगर प्राथमिक में मौका मिल जाता उनहत्तर, उनहत्तर हज़ार टीचर भर्ती में, तो जिस तरह से अड़सठ हज़ार पाँच सौ में सीटें रिक्त चली गई, उसी तरह उनहत्तर हज़ार सीट, अ, टीचर भर्ती में भी सीटें रिक्त चल जाती। यह लगातार कई दफ़ा हो, हो गया था कि सीटें रिक्त चली जा रही थी primary में, और जब योग्य लोग नहीं मिल रहे थे तब सूबे की सरकार ने निर्णय लिया कि b.ed में, अ, primary में b.ed वाले जो योग्य भर्ती हैं उनको भी मौका मिले। और b.ed को जब जब मौका मिला, हाँ, b.ed ने अच्छा कुछ करके दिखाया और एक लाख छियालीस हज़ार में नब्बे संतानवे का हाई कट ऑफ पार करके सत्तानवे हज़ार लोगों ने पास किया। और उनके मुकाबले बैठे थे बराबर ही, जितने b.ed कैंडिडेट बैठे थे उतने ही btc कैंडिडेट भी लगभग उतने ही बैठे हुए थे, या तो कहिए उनसे ज़्यादा कहीं बैठे हुए थे, हाँ, primary में और सुपर टेट में। लेकिन उसके बावजूद भी प्रदर्शन बहुत ही गंदा रहा btc का, सिर्फ और सिर्फ छत्तीस हज़ार लोग पास किए थे। हाँ, तो मैं यहाँ पर टारगेट नहीं कर रहा हूँ, मैं मान कर चलता हूँ या हम लोग मान कर चलते हैं कुछ b.ed के अभ्यर्थी भी ख़राब हो सकते हैं पढ़ने में, कुछ btc के अभ्यर्थी भी ख़राब हो सकते हैं पढ़ने में लिखने में। यहाँ पर मेन मैटर यहाँ पर यह है, क्या प्राथमिक से अगर b.ed को बाहर कर दिया जाएगा तो शिक्षा पर क्या असर पड़ेगा। और पहली बात तो b.ed बाहर नहीं हो रहा, मैंने पहली बात आपको कहा, हाँ, तो b.ed primary में बाहर नहीं होगा, हाँ, b.ed primary में ही बना रहेगा, दमखम के साथ बना रहेगा। एक सबसे बड़ी बात यह कहा जाता है कि प्राथमिक जो है btc का घर है, मतलब btc जो है प्राथमिक में ही रहेंगे। तो देखिए, प्राथमिक में जब कोई btc कैंडिडेट अध्यापक बनता है तो एक लंबे समय के बाद बारह, पंद्रह, चौदह साल जो भी बात, उसके बाद प्रमोशन होकर वह मिडिल में जाता है पढ़ाने, जबकि मिडिल में पढ़ाने का जो भी नियम है वह b.ed वालों के लिए है। तो b.ed वालों के लिए अवसर की कमी हो जा रही है, अवसर की कमी हो जाने की वजह से b.ed को primary में मौका दिया गया है, ठीक है। तो अभी तो फ़िलहाल आप यह जान लें कि b.ed primary में है और रहेगा, और देखते हैं हफ्ता दस दिन के अंदर क्या निर्णय लिया जाता है। लेकिन यह बात आप जान लें, पूरी तरह से अच्छे तरीके से जान लें, b.ed primary में रहेगा और डंके की चोट पर रहेगा, सुई की नोक पर रहेगा, यह बात आप जान लें। इससे कहीं आप बाकी लोग अगर किसी प्रकार से यूट्यूब पर जो लोग जो लोग अपनी दुकान सजा कर बैठे हुए हैं, माल बेच रहे हैं लगातार, उन लोगों के भड़काने पर बातें बातों में मत रहिए। हाँ, क्योंकि देखिए अगर कुछ लोग एग्जाम्पल दे रहे हैं, उदाहरण दे रहे हैं राजस्थान गवर्नमेंट की, राजस्थान गवर्नमेंट ने बाहर कर दिया b.ed को, वह primary में नहीं घुसाता है, हाँ, b.ed तो राजस्थान में बाहर हो गया। अरे b.ed बाहर हो गया राजस्थान में तो दस हज़ार का primary की वैकेंसी आई राजस्थान में, तो उसके बदले पंद्रह हज़ार जूनियर की वैकेंसी आई b.ed वालों के लिए। तो यह तो ध्यान यहाँ तो ध्यान नहीं है। जब अवसर की कमी हो गई, सरकार अपने primary जूनियर के लिए वैकेंसी नहीं दे पा रही है, तब वह primary में एंट्री कर रही, करवा रही है। देखिए kvs एन बी एस तक, केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय तक एलिजिबल मान लिए हैं, डी एस एस बी तक एलिजिबल मानता है b.ed को, फिर कोई मतलब नहीं रह जाता है, ठीक है। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। हालांकि जजमेंट कुछ भी हो, लेकिन आप यह जान लें जजमेंट सकारात्मक ही रहेगा। हाँ, और यह बड़ी बात नहीं है। अगर जजमेंट अगर निगेटिव भी होता है तो यह दबाव बन जाएगा गवर्नमेंट के ऊपर कि कम से कम जितनी मात्रा में primary की वैकेंसी अगर btc वालों के लिए आ रही है, उतनी ही मात्रा में टीजीटी की, पीजीटी की और जूनियर जो एडेड जूनियर जो प्राथमिक जो माध्यमिक स्कूल है, मिडिल स्कूल है, वहाँ पर भी वैकेंसी काफ़ी लंबे समय से नहीं आ आई है, तो उतनी ही मात्रा में वैकेंसी निकालनी पड़ेगी। जिस तरह से राजस्थान गवर्नमेंट निकालती है भाई, जिस तरह से राजस्थान गवर्नमेंट निकालती है, वैसी ही वैकेंसी फिर b.ed वालों के लिए भी अलग से निकालनी पड़ेगी। ठीक है मित्रों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और भी किसी प्रकार का कोई भी प्रश्न किसी के भी मन में हो तो आप कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने का पूरा प्रयास करूंगा। धन्यवाद आप लोग को।